राजस्थान में राज्यसभा के लिए एक सीट पर उपचुनाव होने हैं। हालाँकि ये सीट कांग्रेस की थी, जो कांग्रेस के केसी वेणुगोपाल के लोकसभा में जाने से खाली हुई, लेकिन विधानसभा की गणित के हिसाब से अब ये सीट bjp के पाले में जाने वाली है। ऐसे में कांग्रेस अपना उम्मीदवार खड़ा नहीं कर रही है, जबकि bjp ने बीते दिन पंजाब के नेता Ravneet Singh Bittu को अपना उम्मीदवार घोषित कर दिया। Ravneet Singh Bittu केंद्र में मंत्री भी हैं। Ravneet Singh Bittu 21 अगस्त यानी आज अपना नामांकन दाखिल करेंगे। इसके लिए वो राजधानी जयपुर पहुँच चुके हैं। जयपुर पहुँचते ही उन्होंने राजस्थान के सीएम भजनलाल शर्मा से उनके आवास पर मुलाकात की। नमस्कार, मैं हूँ शेख जूही, आप देख रहे हैं The Nagari News. राजस्थान से राज्यसभा सदस्य के लिए राजेंद्र Rathore और सतीश Poonia का नाम लिया जा रहा था, लेकिन दिल्ली में भजनलाल शर्मा के साथ बैठक में कोई और नाम ही तय हो रहा था। Ravneet Singh Bittu पंजाब में प्रभावी नेता के रूप में जाने जाते हैं। पंजाब में bjp को काफी मुश्किलें उठानी पड़ रही है। ऐसे में पंजाब की सियासत साधने के लिए हार के बावजूद उन्हें मंत्री पद दिया गया। वहीं मंत्री पद मिलने के छह महीने के अंदर उन्हें सांसद की सदस्यता चाहिए थी। इस वजह से उन्हें राजस्थान से राज्यसभा सदस्य बनाया जा रहा है। इसके साथ ही सितंबर में हरियाणा और पंजाब में आगामी चुनाव होने हैं। ऐसे में पंजाब के सटे इलाकों में इसका प्रभाव दिखेगा। इसके अलावा गंगानगर और हनुमानगढ़ इलाके पर पार्टी की नजरें हैं। Ravneet Singh Bittu bjp में आने से पहले कांग्रेस में थे और 2009, 2014 और 2019 में कांग्रेस के टिकट पर लुधियाना से लोकसभा चुनाव जीत चुके हैं। वहीं 2024 के चुनाव से ठीक पहले उन्होंने bjp का रुख किया था। bjp ने उन्हें 2024 चुनाव में पटियाला लोकसभा सीट से मैदान में उतारा था, लेकिन उन्हें हार का सामना करना पड़ा। हालाँकि bjp ने उन्हें तब भी तवज्जो दी और उन्हें केंद्रीय मंत्री पद दिया गया। मोदी सरकार की 3.0 सरकार में Ravneet Singh Bittu पंजाब से मंत्री पद हासिल करने वाले एकमात्र नेता हैं। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।